तो मूवी की शुरुआत होती है और हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम जीवू होता है, जो कि एक खाली बिल्डिंग की फ़ोटो ले रहा था, जिसका नाम क्वांग लिम मेंशन था। दरअसल वो एक वेबटून आर्टिस्ट होता है जो कि किसी भी स्टोरी को अपने ड्राइंग के थ्रू एनिमेशन करता था और उसको एक्सप्लेन करता था। और असल में उसको एक बहुत ही बढ़िया स्टोरी की तलाश थी ताकि उसको कुछ पैसे मिल पाए, क्योंकि उसको पैसों की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी। खैर वो उस मेंशन में जाता है जहाँ पर वो बहुत ही बड़ा था और वीरान भी था। अब उस मेंशन के बारे में ये सुनने में आया करता था कि वहाँ पर अजीबो गरीब चीज़ें होती रहती हैं, यानी कि वो हॉन्टेड है। अब तभी उसको एक आवाज़ सुनाई देती है और उसके पीछे हम एक बच्चे को खड़ा हुआ देखते हैं, जो कि जीवू के मुड़ते ही वहाँ से गायब हो जाता है। अब तभी वहाँ पर जीवू की मुलाकात वहाँ के केयर टेकर या फिर मैनेजर से होती है, जिससे वो यहाँ पर हो रही पैरानॉर्मल घटनाओं के बारे में पूछने लगता है। एंड ऑब्वियसली वो उसको बताने के लिए भी राज़ी हो जाता है। अब वो जीवू को ये बताता है कि ये जो बिल्डिंग है ना, वो पहले यहाँ पर अनाथ आश्रम थी और एक दिन यहाँ पर अचानक ही आग लग गई और सारे लोग जो थे वो अपने बच्चों को छोड़कर वहीं पर भाग गए थे, जिसके बाद में सभी बच्चे उस आग की लपेटे में आ गए और जलकर मारे गए। जिसके बाद में वो केयर टेकर जीवू को कुछ कहानियाँ सुनाता है, जिसमें सबसे पहली कहानी एक राइटर की होती है, जिसको आग में जलकर मारे गए बच्चे हॉन्ट किया करते थे। अब कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ पर हम उसी राइटर को देखते हैं जिसने कि एक अपार्टमेंट यानी कि एक रूम किराए पर लिया हुआ था, जो कि 504 था और वो भी इसी मेंशन का, क्योंकि उसे शांति चाहिए थी, क्योंकि उसके घर में अभी भी उसका एक छोटा बच्चा था और इसलिए वो अपनी कहानी लिखने पर फोकस नहीं कर पा रहा था। इनफैक्ट उसकी बीवी उस पर काफी चिल्लाती भी है कि वो अपने छोटे से बच्चे को और उसको छोड़कर वहाँ पर क्यों आ गया है। खैर यहाँ पर वो अपनी नॉवल कंप्लीट करने आया था, लेकिन उसको कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और जब वो जमीन पर कान लगाकर सुनता है तो उसको सुनाई देता है कि नीचे के फ्लोर पर कुछ बच्चे खेल रहे हैं, जो कि काफी वियर्ड था। अब इस आवाज के बारे में राइटर जो होता है वो यहाँ के डीलर को बताता है और हमको ये पता लगता है कि नीचे के फ्लोर पर कोई भी नहीं रहता। और ये बात डीलर जानता था कि ये जगह हॉन्टेड है, लेकिन ये बात वो उस राइटर को नहीं बताता, क्योंकि ये रूम उसको किसी भी तरह से उस राइटर को देना ही था और पैसे के लालच में लोग क्या क्या नहीं कर जाते। खैर इसलिए वो बात को टाल देता है और कहता है कि कभी कभी शांति देखकर बच्चे यहाँ पर खेलने आ जाते होंगे। बेसिकली राइटर को इस मेंशन के हॉन्टेड होने के बारे में कुछ भी पता नहीं था। तभी हम ये देखते हैं कि राइटर पानी पीने जाता है, तब उसका लैपटॉप गायब हो जाता है, पर वो एक बच्चे की हंसी को सुनता है और तभी दरवाजा खुलता है और तभी राइटर का लैपटॉप ऊपर से नीचे गिरता है और उसको एक बच्चा हाथ के बल भागता हुआ नजर आता है, जो कि काफी क्रीपी था। और जब वो बाहर जाकर देखता है तो वहां पर कोई भी नहीं होता। अब वो राइटर उसी अपार्टमेंट पर जाता है जहां से बच्चों की आवाज उसको सुनाई दे रही थी। वो डोर नॉक करता है और राइटर देखता है कि वहां पर बच्चों के कई सारे शूज रखे हुए थे अब गुस्से में आकर वो उन शूज़ को सीधा गार्बेज में फेंक देता है और उसी रात राइटर के दरवाजे पर फिर से कोई नॉक करता है और जब राइटर दरवाज़ा खोलता है तो वो ये देखता है कि जिन जूतों को उसने कूड़े में फेंक दिया था, वहाँ पर वही रखे हुए थे। जिसके बाद में हमको दिखाया जाता है कि कोई फिर से दरवाज़ा नॉक करता है और राइटर को दरवाजे के दूसरी तरफ़ वही जले हुए बच्चे दिखाई देते हैं, जिसको देखकर राइटर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और वो नीचे के फ्लोर पर गिर जाता है और वो ये देखता है कि वहाँ पर उन्हीं जले हुए बच्चों की आत्माएँ उल्टी लटकी हुई थी। जो कि उस राइटर को वहीं मार डालती हैं। अब कहानी प्रेजेंट में आ जाती है जहाँ पर जीवू केयर टेकर से ये पूछता है कि उस राइटर का क्या हुआ, जिस पर केयर टेकर उसको कुछ भी नहीं बताता और वो जीवू से काफ़ी वियर्ड बात करता है कि वो अपने बारे में कुछ बताए और वो जीवू को एक बात पर ध्यान देने के लिए कहता है कि हमको हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि हम किसको अपना बना रहे हैं, जिसके बाद में वो अपनी दूसरी कहानी सुनाना उसको शुरू कर देता है। बेसिकली जीवू को यहाँ पर एक हॉन्टेड स्टोरी चाहिए थी जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो, अदरवाइज़ उसकी जॉब जा सकती थी। खैर, अब दूसरी कहानी वो केयर टेकर सुनाता है जो कि रूम नंबर 907 की थी। ये कहानी एक फार्मासिस्ट की होती है जिसका नाम सुन होता है, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल थी। अब हम नोटिस करते हैं कि उसके रूम में रेडियो चल रहा होता है, जहाँ पर हमको एक न्यूज़ सुनाई देती है कि एक आदमी ने अपनी बीवी और नौ साल के बेटे का खून कर दिया है और पुलिस को उसकी तलाश है। लेकिन दूसरी तरफ़ सुन होती है जो कि अपनी मदर से फ़ोन पर बात कर रही होती है। अब बात करें सुन की मदर के बारे में तो उनके पति ने उसको धोखा दे दिया था, जिसकी वजह से वो अपनी बेटी को भी ये कह रही थी कि वो किसी भी इंसान के साथ में रिलेशनशिप में ना आए। उनका ये मानना था कि सारे के सारे मर्द जो होते हैं ना, वो धोखेबाज होते हैं। लेकिन सुन अपनी मदर की इस बात को नहीं सुनती और फ़ोन कट कर देती है। और तभी हम वहाँ पर एक फ़ोटो देख पाते हैं जिसमें वो और उसका बॉयफ्रेंड होता है, जिसका मतलब ये है कि वो तो पहले से ही मोह माया के जाल में फंस चुकी थी। अब रात को उसका बॉयफ्रेंड सुन अपार्टमेंट में आता है जो कि काफ़ी टेंशन में था और वो उससे ये पूछती है कि क्या हुआ, तो उसका बॉयफ्रेंड ये बताता है कि हमारे बारे में मेरी वाइफ को पता चल गया है और अब मुझे कुछ टाइम तक यहीं पर रहना होगा और ये बात तुम किसी को भी मत बताना। तभी सुन उससे ये कहती है कि कुछ दिन क्या तुम पूरी लाइफ मेरे साथ रह सकते हो। खैर अब अगले दिन सुन जब काम पर जाती है तो वहाँ पर उसके पास में दो पुलिस वाले आते हैं और वो सुन से उसके बॉयफ्रेंड के बारे में ही पूछते हैं तो सुन ये बोलती है कि वो उसको नहीं जानती। पुलिस वाले ये बोलते हैं कि उसने अपनी वाइफ और नौ साल के बच्चे का खून किया है और ये सब सुनकर सुन सीधा अपने घर जाती है और अपने बॉयफ्रेंड को आवाज लगाने लगती है, यानी कि स्टार्टिंग में जो रेडियो पर न्यूज आ रही थी वो उसके ही बॉयफ्रेंड के बारे में थी। खैर अब वो ये देखती है कि उसका बॉयफ्रेंड जो होता है ना वो शावर ले रहा होता है और वो सुन से कहता है कि किसी को कुछ भी मत बताना। तभी सुन ये बोलती है कि हमको अभी यहाँ से निकलना होगा, नहीं तो पुलिस उसको पकड़ लेगी। लेकिन उसका बॉयफ्रेंड बस लगातार ये कहता रहता है कि तुम किसी को भी ये बात मत बताना कि मैं यहाँ पर हूँ। तभी एक बहुत ही शॉकिंग चीज होती है कि सुन के दरवाजे की बेल बजती है और जब वो देखती है तो उसका दिमाग हिल जाता है, क्योंकि वहां पर कोई और नहीं, उसका ही बॉयफ्रेंड खड़ा हुआ था। वो बहुत ही ज्यादा डर जाती है कि अगर उसका बॉयफ्रेंड बाहर है तो अंदर शावर कौन ले रहा है और पिछली रात उसके साथ में कौन था। अब वो अपने रियल बॉयफ्रेंड को अंदर बुलाती है और उसे दिखाती है कि अगर तुम यहाँ पर हो तो तुम्हारे जैसा दिखने वाला अंदर डॉपलगैंगर कौन है।
उसका बॉयफ्रेंड भी ये चीज़ नोटिस करता है कि बाथरूम के अंदर उसके जैसा ही एक आदमी नहा रहा होता है। लेकिन तभी अचानक से ही हम ये देखते हैं कि सुन ने अपनी बीवी और अपने बेटे को कैसे मारा होगा। उसके हाथ में एक हथौड़ी होती है जिससे उसने अपने बीवी और अपने बेटे को मार दिया होगा। तभी अचानक से ही आसपास का माहौल बिल्कुल चेंज हो जाता है और जो दीवारें होती हैं रूम की वो खून से भीग जाती हैं। और जो अंदर शावर ले रहा होता है ना, वो पक्का कोई ना कोई ईविल स्पिरिट होगी, जो कि ये बोलती है कि तुमको मना किया गया था कि तुम इसके बारे में किसी को नहीं बताओगी, जिसके बाद में ही स्क्रीन ब्लैंक हो जाती है, यानी कि उसकी भी मौत हो गई होगी। खैर, अब यहाँ पर दूसरी कहानी खत्म होती है और तभी हम तीसरी कहानी को देख पाते हैं, जहाँ पर हम उसी रियल एस्टेट एजेंट को यानी कि उसी डीलर को देखते हैं जो कि रूम नंबर फाइव ज़ीरो को रेंट करवाने में जिसका हाथ था, जिसने कि राइटर को ये नहीं बताया था कि ये मेंशन जो है वो हॉन्टेड है। खैर, वो डीलर रूम नंबर 708 में रह रहा होता है, जहाँ पर वो टेबल के पास बैठकर खाना खा रहा होता है और उसके अपोजिट में हमको ऐसा लगता है जैसे उसकी बीवी बैठी हुई है। लेकिन जैसे ही उसकी बीवी की तरफ़ हमारी नज़र जाती है तो वो उसकी वाइफ नहीं बल्कि कोई डॉल थी, जिसको वो अपनी वाइफ की तरह रख रहा था। खैर, अगली रात वो डीलर काम से लौटता है और अपने फ़ोन पर बात कर रहा होता है कि तभी हमें किसी की लाश दिखाई देती है, जिसको प्लास्टिक में रैप कर कर रखा गया था। और ये लाश किसी और की नहीं, बल्कि उसकी असली वाइफ की थी। यानी कि इस डीलर ने पागलपन में या फिर फाइनेंशियल क्राइसिस के चलते अपनी ही बीवी को मार दिया और एक डॉल को अपनी बीवी की तरह रखने लगा, जो कि यही दर्शाता है कि वो अपनी बीवी से यही चाहता था कि वो उससे ज़्यादा फालतू ना बोले, क्योंकि ये जो डॉल है वो उसकी सारी बात मानती होगी, कुछ बोलती भी नहीं होगी। खैर, उस डीलर को अब ये दिखता है कि उसके सिंक से पानी बाहर आ रहा होता है, जो कि काफ़ी गंदा था, और जैसे ही वो पीछे मुड़कर देखता है तो उसकी वाइफ की जो लाश होती है वो वहाँ पर नहीं होती। तभी वो सिंक की तरफ़ देखता है और उस लाश का हाथ जो होता है वो सिंक से बाहर निकलता है और उस नल को बंद कर देता है, यानी कि टैप को ऑफ़ कर देता है, और ये देखकर उस डीलर की हालत खराब हो जाती है। यहाँ से अब सीन कट होता है और अगले दिन पर शिफ्ट हो जाता है और हम ये देखते हैं कि वो आदमी फिर से उसी डॉल के साथ में खाना खा रहा होता है और उसे फिर से सिंक से आवाज़ें आने लगती हैं और जैसे ही वो उस सिंक की तरफ़ जाता है तो उसकी डॉल अपने आप ही गिर जाती है। डॉल को देखकर जैसे ही वो फिर से सिंक की तरफ़ देखता है तो वहाँ पर उसे अपनी वाइफ की लाश का सर दिखाई देता है, जिसको देखकर वो काफ़ी डर जाता है और वे कमरे में जाकर खुद को लॉक कर देता है। पर उसे बाहर से ऐसी आवाज़ आती है जैसे उसकी बीवी की लाश उसे प्लास्टिक से बाहर निकल रही हो। अब तभी वो जाकर एक क्लोजेट में छुप जाता है कि तभी उसकी जो डॉल होती है ना, वो वहाँ पर पीछे आ जाती है और तभी यहाँ पर सीन कट हो जाता है। अब यहाँ तक तीन कहानियाँ पूरी हो जाती हैं और हमारी जो कहानी है वो प्रेजेंट के कैरेक्टर जीवू पर ट्रांसफ़र होती है। खैर, इस कहानी के बाद में वो उसी डीलर के पास में जाता है जो कि अभी तक मरा नहीं था, वो ज़िंदा था। लेकिन शॉकिंग बात ये थी कि उसके दोनों हाथ कट गए थे, यानी कि उस मेंशन के अंदर जो कोई भी ईविल स्पिरिट या कुछ भी है उसने उसके हाथ काट दिए थे, उसको मारा नहीं था, लेकिन वो ऑलमोस्ट पूरी तरह से पागल सा हो गया था।
लेकिन यहाँ पर वो कुछ अजीब बातें करता है कि जैसे उसको एक श्राप लग गया है। वो कल्ट के बारे में कुछ बोलता है, चर्च के बारे में कुछ बोलता है, जिसको सुनकर जीवू को ज़्यादा चीज़ें समझ में नहीं आती। अब ये तीन कहानियाँ लेकर वो अपने पब्लिशर के पास में जाता है और उसको स्टोरीज दिखाता है। उसके पब्लिशर का ये कहना था कि कहानियाँ तो बहुत बढ़िया हैं और बहुत ही HORROR हैं, लेकिन ये कहानियाँ बहुत ही ज़्यादा छोटी हैं और उसको इन कहानियों को और ज़्यादा बड़ा करना होगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर ज़्यादा वॉच टाइम आएगा तो ज़्यादा पैसे आएँगे और तभी तो यहाँ पर जीवू को पैसा मिलेगा। और ये बात मैंने आपको पहले ही बताई थी कि जीवू को पैसे की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो वो उसी मेंशन में वापस जाता है और उसी मैनेजर से ये कहता है कि मुझको और कहानियाँ चाहिए। लेकिन वो केयर टेकर यानी कि मैनेजर ये कहता है कि अगर तुमको इतनी कहानियां भी कम लगती हैं तो तुमको यहाँ से चले जाना चाहिए, इस मेंशन से जुड़ी हुई बस इतनी ही कहानियां थीं। वो उसको बार बार वहां से जाने के लिए बोलता है, लेकिन यहाँ पर जीवू बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और वो क्लियरली ये बोलता है कि मुझे यहाँ पर जितनी कहानियां हो सके तुमको बतानी होंगी और इसके लिए मैं कोई भी कीमत चुकाने को तैयार हूँ। जिस पर वो केयर टेकर बहुत ही ज़्यादा हंसने लगता है और ये वही मोमेंट है जहां पर ये डायलॉग एकदम फिट बैठता है कि आपको कुछ भी मांगने से पहले हजार बार सोचना चाहिए, नहीं तो वो आप पर ही उल्टा पड़ सकता है। तभी वो केयर टेकर यानी कि मैनेजर कहानी सुनाता है रूम नंबर 604 की, जिसको जीवू अपने रिकॉर्डर पर रिकॉर्ड करता है, जैसे कि उसने पिछली तीन कहानियां रिकॉर्ड करी थी। ये कहानी तेहुन नाम की एक लड़के की होती है जो कि अपने दोस्त के पास में रहने आया हुआ था, क्योंकि वो पढ़ने के लिए अब्रॉड गया था, लेकिन वो वहां पर फेल हो गया और वो वापस आ गया। अब वो अपने घर तो नहीं जा सकता था क्योंकि उसके मदर और फादर इससे काफी ज्यादा निराश हो जाते, तो वो अपने दोस्त जे के यहाँ पर रुकता है। खैर अब ये दोनों ही दोस्त बैठकर खाना खा रहे होते हैं तो तेहुन ये देखता है कि जे के चेहरे पर कई सारे दाने हुए थे जिनमें काफी ज्यादा इचिंग वगैरह हो रही थी, जो कि काफी वियर्ड था। और बात करें खाने के बारे में तो वो सारा का सारा खाना सड़ा हुआ था, लेकिन जे उस खाने को इस तरह से खा रहा था जैसे कि वो बहुत ही ज्यादा टेस्टी हो और बहुत ही ज्यादा फ्रेश हो। खैर अगले दिन जब जे काम पर चला जाता है तो तेहुन ये देखता है कि फ्रिज में पड़ा हुआ सारा खाना ही सड़ा हुआ था, यानी कि इतने टाइम से जे सड़ा हुआ खाना खा रहा था। साथ ही साथ जे का घर भी काफी गंदा था और इससे तेहुन बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाता है और वो सफाई कर देता है। लेकिन जब वो जे के रूम के अंदर जाता है तो उसे रूम से बदबू आने लगती है, क्योंकि वहां पर ढेर सारे ब्लैक मोल्ड थे और वहां पर एक फोटो थी जो कि बहुत ही ज्यादा सड़ी हुई थी, जो कि जे और उसके मदर फादर की होगी। तेहुन अब उसके रूम को भी साफ कर देता है और जब रात में जे घर वापस आता है तो अपने रूम को साफ सुथरा देखकर शॉक्ड हो जाता है और वो अपने दोस्त पर इतना गुस्सा करता है जिससे कि तेहुन बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाता है। उसका ये कहना था कि मेरे माँ बाप के साथ ऐसा करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। तब तेहुन जे को धक्का दे देता है और वहां से चला जाता है। अब तेहुन को यहाँ पर यकीन हो गया था कि घर में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है और जहाँ पर भी इस तरह के ब्लैक मोल्ड्स होते हैं ना, वहाँ पर इविल स्पिरिट्स का वास जरूर होता है। खैर इसलिए तेहुन अपना बैग पैक करके वहां से जाने ही वाला होता है कि फिर से उसको कुछ गंदी बदबू आने लगती है और वो वापस से जे के रूम में जाता है तो उसको बहुत बड़ा शौक लगता है। जो रूम उसने अभी अभी साफ किया था वो बिल्कुल पहले जैसा हो गया था और वो जो फंगस और मोल्ड थी वो उसी पेंटिंग से निकल रही थी।
अब वो उस फ़ोटो को देख ही रहा होता है कि तभी पीछे से जे आ जाता है और जैसे ही वो अपने चेहरे से हाथ हटाता है तो उसका चेहरा पूरा सड़ गया था, जैसे कि उसके चेहरे पर ही फंगस लग गई हो, जो कि ये क्लियरली दर्शाता है कि वो कोई ज़िंदा इंसान नहीं बल्कि मर गया था। ये देखकर तेहुन को कुछ भी समझ में नहीं आता और वो अपने कदम पीछे हटाने लगता है और जैसे ही वो ऐसा करता है तो उस पेंटिंग के अंदर से वो ब्लैक मोल्ड वाले हाथ बाहर आते हैं। ये हाथ उसको भयानक तरह से पकड़ लेते हैं, उसका मुँह बंद कर देते हैं और अपने आप ही दरवाज़ा भी बंद हो जाता है, जिसका क्लियर इंडिकेशन है कि वो भी इसी मेंशन में मारा जाता है। अब प्रेजेंट टाइम में ये कहानी सुनने के बाद में जीवू उस केयर टेकर से पूछता है कि क्या वो बिल्डिंग किसी कल्ट ने बनाई थी, क्योंकि सुना है कि इस बिल्डिंग को कुछ कल्ट के लोगों ने बनवाया था। अब ये सुनने के बाद में वो मैनेजर यानी कि वो केयर टेकर जीवू के हाथ में एक दूसरे रूम की चाबी दे देता है और ये कहता है कि अगर तुमको सच जानना है तो खुद जाकर पता कर लो। और ये जो रूम था, ये रूम नंबर था 1504 जो कि बहुत ही रहस्यमय रूम था। अब जीवू जैसे ही उस रूम में जाता है तो उसको वहाँ पर एक टेप मिलती है जिसको वो प्ले करता है। और वो जो टेप था वो किसी और का नहीं है, बल्कि उसी मैनेजर यानी कि केयर टेकर का था। अब तभी एक सीन हमको दिखाया जाता है जहाँ पर हम जीवू की गर्लफ्रेंड दाहे को देखते हैं, जहाँ पर वो काफ़ी अपसेट थी क्योंकि जीवू ने अपना खुद का ही बर्थडे मिस कर दिया था इस इन्वेस्टिगेशन के चक्कर में, यानी कि इन नई स्टोरीज के चक्कर में। अब एक दिन दाहे की नज़र जो होती है ना, वो उसकी उन टेप्स पर पड़ जाती है, यानी कि वो स्टार्टिंग वाली तीन कहानियों के रिकॉर्डिंग के ऊपर, जहाँ पर उसने उस मैनेजर का इंटरव्यू लिया था। अब जैसे ही वो उन टेप्स को प्ले करती है तो शॉकिंगली उसको बस जीवू की आवाज़ आती है, लेकिन वो जिसका इंटरव्यू ले रहा था उसकी आवाज़ उसको नहीं आ रही थी। और तभी वो समझ जाती है कि जीवू की जान खतरे में है और वो तुरंत ही उस मेंशन के लिए निकल जाती है। तभी उस टेप के अंदर से मैनेजर की आवाज़ आती है और वो ये कहता है कि अगर तुम इसको सुन रहे हो तो इसका मतलब तुम सच में सच्चाई जानना चाहते हो और ये मैं तुम्हें खुद बताऊँगा। यानी कि ये आखिरी कहानी, ये फिफ्थ कहानी उस मैनेजर की खुद की है। वो ये बोलता है कि मैं यहाँ पर मैनेजर बनकर नहीं आया था, बल्कि तुम्हारी तरह ही नया नया था। लेकिन फ़र्क इतना है कि तुम यहाँ पर सच्चाई जानने आए हो और मैं यहाँ पर चोरी करने अपने दोस्त के साथ आया था। और तभी सीन यहाँ पर मैनेजर वाली कहानी पर शिफ्ट हो जाता है। अब मैनेजर और उसका दोस्त मेंशन के बाहर अपनी कार में बैठे बैठे बातें कर रहे होते हैं और उनकी बातों से हमको ये पता चलता है कि ये बिल्डिंग किसी डीमन की पूजा करने वाले किसी कल्ट ने बनाई थी और उन्हीं लोगों का ढेर सारा पैसा इसी मेंशन के किसी रूम में था। अब इन दोनों को पैसे की ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि मैनेजर के दोस्त की जो माँ थी वो हॉस्पिटलाइज्ड हो रखी थी और उसको पैसों की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी और उनको तुरंत ही सर्जरी के लिए ढेर सारा पैसा भी चाहिए था। तो वो लोग वहाँ पर चोरी करने आए थे क्योंकि उन्होंने ये सुना था कि वहाँ पर ढेर सारा पैसा पड़ा हुआ है। खैर, अब वो लोग उसी रूम में जाते हैं, यानी कि रूम नंबर 1504 में, और उनको वहाँ पर कल्ट के लीडर की लाश मिलती है, जो कि काफ़ी भयानक थी। साथ ही साथ मैनेजर का जो दोस्त होता है वो वहाँ पर अलमारी से कुछ बाहर बाल लटकते हुए देखता है, लेकिन जैसे ही वो देखता है तो वो बाल अंदर चले जाते हैं। लेकिन इस बात पर मैनेजर यकीन नहीं करता। खैर, वो जो लाश होती है ना, यानी कि उन कल्ट के लीडर की, तो वहाँ पर उसके पैरों के अंदर ना कुछ घुंघरू टाइप बंधे हुए थे और उसके ऊपर कुछ धार्मिक कपड़ा भी रखा हुआ था।
अब मैनेजर यहाँ पर अजीब सी बात करता है कि इस लाश को फिर से ज़िंदा किया जा सकता है। और यही रीजन है कि इसको चेन से बाँध कर रखा गया है, यानी कि उन घुंघरुओं से। मैनेजर का दोस्त बार बार बोलता है कि यहाँ तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है और ये जगह ठीक भी नहीं है और उनको वहाँ से बाहर निकल जाना चाहिए, लेकिन मैनेजर उसकी बात नहीं सुनता। और तभी उसको उस लाश के मुँह से एक चाबी मिलती है जो कि उसी अलमारी की थी, जहाँ पर उसके दोस्त ने बाल देखे थे। मैनेजर बिना सोचे समझे ही उस अलमारी को खोल देता है और वहाँ पर उसको ढेर सारा कैश मिल जाता है, यानी कि ये पैसे वाली बात जो थी वो बिल्कुल सच थी। अब पैसे को देखते ही मैनेजर बहुत ही ज़्यादा पगला जाता है और पागलों की तरह ही बोलता है कि हम अमीर हो गए और वो अपने बैग में पैसा भरने लगता है। लेकिन तभी मैनेजर के दोस्त को पीछे से छन छन की आवाज़ सुनाई पड़ती है। वो पीछे देखता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो मैनेजर की तरफ़ वापस देखता है तो मैनेजर ही वहाँ से गायब हो गया था। और जब वो फिर से पीछे देखता है तो वो लाश उसके मुँह के बिल्कुल सामने खड़ी हुई थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रीपी थी। यानी कि इन लोगों ने अननोइंगली उस लाश को ज़िंदा कर दिया था। खैर, उस कल्ट की लीडर की लाश को ज़िंदा होते हुए देखकर मैनेजर का दोस्त वहाँ से भागकर बिल्डिंग से बाहर आ जाता है और अपनी गाड़ी में बैठता है। अब वो गाड़ी को स्टार्ट करने वाला ही था कि तभी मैनेजर भी आकर गाड़ी में बैठता है। उसका दोस्त मैनेजर से ये पूछता है कि आखिर तुम थे कहाँ पर? देखो मैं पैसे ले आया हूँ। तो मैनेजर एकदम से ही ठंडी आवाज़ में ये कहता है कि मैंने वहाँ पर कुछ देखा है और क्या तुम उस चीज़ को देखना चाहोगे? जिस पर उसका दोस्त डरते हुए बोलता है कि नहीं, मैं कुछ भी देखना नहीं चाहता। तभी उसकी नज़र मैनेजर के पैरों पर पड़ती है, जो कि उसके नहीं बल्कि उसी लाश के पैर थे, क्योंकि उस पर घुंघरू बंधे हुए थे। और जैसे ही वो ऊपर देखता है तो वो मैनेजर नहीं बल्कि वही लाश थी, जो कि मैनेजर का रूप लेकर गाड़ी में आई थी। और तभी वो लाश मैनेजर के दोस्त को जान से मार देती है, जिसके साथ में यहाँ पर सीन शिफ्ट हो जाता है। अब जीवू को भी वही ज़िंदा लाश दिखाई देती है और वो जाकर उसी अलमारी में छुप जाता है, जहाँ पर मैनेजर को पैसे मिले थे। तभी वहाँ पर वो मैनेजर आता है, यानी कि वही लाश रूप बदल कर आती है और वो जीवू से ये कहती है कि तुम्हारे साथ जो मैंने वक्त बिताया वो बहुत ही मज़ेदार था और जीवू मैं तुमको बहुत ही ज़्यादा मिस करूँगा। इतना कहकर मैनेजर जाते जाते जीवू का ही रूप ले लेता है, जिसको देखकर रियल जीवू शॉक्ड हो जाता है। और दोस्तों, अब यहाँ पर खुलते हैं इस मूवी के असली पत्ते। दरअसल सबसे पहली कहानी तो यहाँ पर यह आती है कि जो आसपास के चर्च के लोग थे, उनको पता चल गया था कि यहाँ पर डेविल वर्शिपिंग होती है और यहाँ पर एक कल्ट है। तो उन लोगों ने यहाँ पर सबको मार दिया और यहाँ पर आग लगा दी थी, जिसके बाद में इस कल्ट के लीडर की लाश को उसी रूम में बंद कर दिया गया था, जिसके ऊपर घुंघरू और तंत्र विद्या करी गई थी, जिसके चलते वो लाश वापस ज़िंदा ना हो पाए। लेकिन पैसों के लालच में जो मैनेजर था उसने यहाँ पर गड़बड़ कर दी और ये लाश यानी कि ये लीडर फिर से ज़िंदा हो गया, जिसके पास में अब बहुत सारी शक्तियाँ आ गई थीं। सबसे पहली शक्ति ये थी कि वो डॉपल गैंगर इजीली बन सकता था। तो सबसे पहली कहानी यहाँ पर उसी मैनेजर की आती है।
और तभी से वो लाश मैनेजर का रूप लेकर यहाँ पर रह रही है और जितने भी लोग यहाँ पर आते हैं वो सबको मार देता है और जो उसको बेस्ट लगता है वो उसी का रूप लेता है। और जो मैनेजर था वो तो उसी रात मारा जा चुका था। खैर इसके बाद में जीवू जो होता है वो बेचारा हमेशा के लिए ही उसी अलमारी में बंद हो जाता है और माइट भी उसकी मौत भी हो जाती होगी। खैर तभी दाहे यानी कि जीवू की गर्लफ्रेंड वहां पर पहुंच जाती है और वो जीवू को देखती है जो कि काफी क्रीपी सी स्माइल करता है और उसकी जो आंखें होती है ना वो अचानक से ही ब्लैक हो जाती हैं, यानी कि वो कोई और नहीं बल्कि वही कल्ट का लीडर है जो कि एक ईविल स्पिरिट है। लेकिन दाहे के एक्सप्रेशन से हम समझ पाते हैं कि वो जान गई है कि वो जीवो नहीं है, क्योंकि उसने उन रिकॉर्डिंग्स के अंदर क्लियरली सुन लिया था कि वहां पर सिर्फ एक ही व्यक्ति की वॉइस होती है। लेकिन इसके बाद में हम जानते हैं कि उस मेंशन के अंदर जो कोई जाता है वो जिंदा वापस लौट कर नहीं आ पाता। और वो इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी ग्रोटेस्क मैंशन मूवी की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये कोरियन HORROR मूवी पसंद आई होगी। असल में इस मूवी के अंदर जो उस कल्ट के लीडर की लाश थी ना, वही पूरा का पूरा कल्प्रिट यहाँ पर था। इस रूम के अंदर जितने भी हादसे हुए हैं वो बेसिकली डेविल के लिए एक सेक्रीफाइस है। माइट भी वो जो बच्चे मारे गए थे ना, वो भी मेरे ख्याल से सेटन या फिर डेविल के लिए सेक्रीफाइस ही होंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।